तिवारी जी हमें एक बात समझ में नहीं आती कि सल्मान ने अपने बच्पन के खास दोस्त का कतल क्यों किया और कतल करने के बाद ना सिर्फ सामने से आकर अपना गुना कबुल किया बल्कि वो हतियार मतलब चाकू उसे बरामत भी करवाया जिससे कतल हुआ था पर गौर करने वाली बात ये है कि उस पर कोई फिंगर प्रिंट नहीं था लगता है उसे किसी ने मिटा दिया पर ये कौन हो सकता है और जिसने भी ये किया है वो पूरे प्लान के साथ किया है ताकि वो पकड़ा ना जा सके तिवारी जी ये केस उपर से जितना असान लग रहा है उतना है नहीं हमें मौका ये वारदात पर वहां जाकर पता लगवाना होगा कि पूरा माजरा क्या है तभी ये राज खुलेगा चलिए आईए हमारे साथ